नमस्कार आप देख रहे हैं भी हार ने उस मेहुन देश्व मिनिशा सागर समाचारों में आगे बढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले देखते हैं समाचार सुर्खियां चिनियागरों के मध्धंब्रिये पदर्धिकारियों का प्रश्रिक्षन कारिक्रम का आयोजन संजय गाधी जैविक उद्यान में हुआ हाजिपूर के जेल में तानात पुलिस कर्मे की अपराधियों निमारी गोई घट नास्तर परी हुई हुई मौद दारापूर इस्तित हॉली क्रोस इंटरनेशनल स्कूल प्रबंधन ने मीडिया कर्मे विसाथ की बदसलू की स्कूल कैमपस में ही बनाया बंधन और बिहार कैबिनेट की बैठक में कुल 62 एजेंडो पर लगी मुहर किसानों के फसलों के पटवन के लिए 196 करोड की मेली शुक्र प्रियावर्ण एवंगवन विभाग की और से संजय गांथी जैवे कुद्यान में सो मुहर को चिडियाघरों के मधधमबर्य पदारिकारियों का प्रस्रीक्षण कारिक्रम का आयूजन्ट हुआ का उधगाटन उपमखमतिस सुषिलक्मार मोदी ने किया कि गेंडा प्रजनरन केंद्रकार निर्मार जल्द जैवे कुद्यान में किया जाएगा इसके लिए पूरी कर ली गई है। आपके जितनी वेस्टिंग प्रेसेश ते स्वके बॉशर अभी भी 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 प्रेजर करके रखा हुआ है। आपकी बड़ी संख्या में इस तरह से इस्पैसीस को जोड़े में मुदद की है। और मैं सेंटरल्जू अधरी से भी आगर करूगा। इस एक्स्चेंज के काम में आपके और दिख मदद दिया हो सकता है, आपके और और करते में हो, मुझे पता नहीं हो, और दुनिया के बाकी देशों से भी, और किस तरह से भार्म के उदर पुश्रूआ सके, क्रिया गुरू में पुश्रूआ सके, तो इसलिए और संजय खनन विवाग के प्रहान सचीव को हाई कोट नोटिस जारी कर पूछा है कि क्यों न उनके खिलाफ आमाना वाद चला जाए, हाई कोट ने अदालती आदेश के खिलाफ जारी आदेश पर रोक लगा दिया, और आसन शोधित कानून के अनुसार खनन मामली में आदेश जारी करने का रुदेश दिया है, आपको बताते हैं कि जीफ जस्ट राजंदर मेरन की खंड पीट ने मामले की सुनाई की है, इस मामले की अगली सुनाई 18 दिसम्मर को होनी है, एक बार फिर बेख़ौफ अपरादियों का कहर देखने को मिला है, बेटा के अमराहा में अपरादि की गला दबा कर हत्या कर दी और शौ को सुनसानी राके में फेक दिया, शौ मिलते ही लाके में संसानी फैल गई, फिलहाल पूलिस मामला दर्ज कर चानवीन में जुट गई है, पटना में उतार जजज रामचंदर दास का बेटा आलोक 28 नॉमबर से ही लापता है, ठाने में थाने में मामला दर्ज होने के बाद भी कोई कारवाई नहीं हुई, तब परिजनों ने SSP से गुहार लगाई, परिजनों का कहना है कि घटना के दिन से ही यूग का फोन बंद है, वही SSP ने कारवाई का भरोसा दिया है, उर्फे पपू, घर से पटना के डांक बंगला चौराहा पर बिहार की खिलारियों ने प्रदर्शन किया, बिहार प्लेयर एसोशियेशन की और से किये गए प्रदर्शन में सैक्ड़ों खिलारियों ने हिस्सा लिया, इस मौके पर एसोशियेशन के अध्याक्षम मिर्तिजर तिवारी ने सरकार से किये गए कोटे पर बहाली करने की मांगी गवर तलब है कि पिसले पात सालों से खिलारियों की बहाली नहीं हुई है जब तक खिलारियों को नोकरी नहीं मिल जाती है तब तक ये अंदोलन जारी रखेंगे खिल के साथ खिलवाल करने वाले अधिकारी खिल परतिभाओं के विकास में बाध़क बने हुए है मुख्य मंत्री जी को सरकार को अविलम संग्यान लेना चाहिए नहीं तो हम इंट से इंट बजा देंगे विहार के क्षीमंत्री प्रेम कौणि ने दन्यावा प्रकॉन कायाले परसंद में ना Onu निरमत किषान भौण का उधग्वाटन किया किषी मंत्री जिला के सितना थिकारी महोंगे से कि हमारे परम आधर नीज़ को अपराधियों ने गोली मार दी घार से जेल जाने के दोरान जेल गेट पर अपराधियों की गोली से पूलिस कर्मी की मौत हो गई आपको बताते चलें कि मृतक सिपाही सहब का जमान था और जेल में कक्षपाल के तोर पर तैनात था सो मौर की सुभा सिपाही दीपनार रॉय सदर थाना क्षटर के लाल पोखर से जेल ज्यूटी जाने के लिए निकला था कि वही जेल के पहले अपराधियों ने सिपाही को सीर में गोली मारी जिसे तुरंत अस्पताल में भरती कराया गया जहां अस्पताल पहुंचते पर डॉक्टरों ने सिपाही को मृत घोशित कर दिया उधर घटना के कारणों का खुलासा भी नहीं हो पाया है दानापूर में हॉले क्रोस इंटरनेशनल स्कूल परमंधन की गुंडागर्दी देखनों को मिली है एक समवादाता सम्मिलन के दोरान परमंधकों ने मीडिया कर्मियों के साथ दुर्वेभार किया और फिर स्कूल के कैमबस में ही मीडिया कर्मियों को बंधक भी मना लिया बताती चले कि कुस दिन पहले ही हॉले क्रोस स्कूल में एक कर्मचारी ने च्छाता के साथ रेव की कोशिश की थी जिसके बाद जमकर बावाल भी मचा था और इसी को लेकर सोमवार को प्रबंधा ने प्रेस कॉंफरेंस बुलाई थी लेकिन यहाँ पर मीडिया कर्मियों के साथ बदस्वलुकी हुई और उन्हें स्कूल कैंपस में ही बंधक बना लिया गया अरडिया युआ कंग्रेस ने राहूल कांधी के राष्ट्रे अध्यक्ष चुने जान पर जश्ट मनाया इस मौकई पर युआ कॉंग्रेस अरड़ी आधियक नाजीस हलीम एवं कॉंग्रेस कार्याकरताओं नियातिषबाजी कर पार्टी के पक्ष में नारेबाजी करते हुए शहर में मोटर साइकल जूलुष निकाला यहां जुलुष कॉंग्रेस का रियाले से प्रारम भोकर शाहर के चानी चौक पर समाप्त हुआ इस मौके पर दरजनों की संख्या में कारेकप करता शामिल थे मौतिहारी इस्तिनमुण्षे सिंग महाविद्याले के स्थापना दिवस के अवसर पर केंद्रिय कृष्यमंत्री राधा मोहन सिंग ने दीप परज्वलित कर किया इस दौरान उन्होंने महाविद्याले परिसर में बने विभिन संकायों के तीन भोनों का उद्गाटन भी किया वही उन्होंने कॉलेज के स्थापना दिवस कारेक्ट्रम के अवसर पर चामपान में गांधी विदासत और सियासत विश्यक सेमिनार में हिस्सा भी लिया जिसे संबोधित करते हुए केंद्रिय कृष्यमंत्री राधा मोहन सिंग ने गांधी के सत्या और अहिंसा को आधुनिक इतिहास के लिए प्रासंगिक बताया उन्होंने हिरोशिमा और नागासाकी का अन्य विद्यार्थी भी मौजूब थे अहिंसा एक दर्शन है और यह दर्शन पूरे विश्यों को महादमागान थे जिने उत्तर बिहार नकसली संगठन के जोर्नल कमीटी का सदस्य दिनेश और नकसली मुस्ताक को पूरी चंपार्ण पुलिस ने उसके दो सातियों के अर्तूस, तीन खोखा, पाथ देटूनेटर, ग्यरा हजार रुपे नकद, एक देसी पिस्टल, तीन मोबाइल, छे सीम, नकसली पोस्टर और लेवी वसूली के रशीत को भी बरामत किया है। इसमें तीन नकसली पूलिस के हथे चड़ गए, बाकी नकसली भागने में काम्याब रहे। वही पूलिस इस गरफतारी को अपने एक बड़ी सभलता मान रही है। तुरहाटोला गाउं में एक बच्ची की मौत कीका देने के कुछ घंटे बाद ही हो गई। हर सिधी पीची की एनम ने मृत बच्ची को ओपीवी दू और पेंटा वैलेंट दो काटी का दिया था। उसके बाद बच्ची के बेचरनी बढ़ने लगी और उसने दम तोड़ दिया। मृत बच्ची के पिता ने स्थाने थाना को इसकी सूचना दी। लहाजा पुलिस ने मृत बच्ची के शाओ को कबजे में लेकर पोश्ट मार्टम के लिए भेज दिया है। बताया जाता है कि तुरहा टोली के रहने वाले अख्लिस साह के तीन वर्षिये बच्ची मृनी कमारी को नियमिट ठीका करन अभ्यान के तद पढ़ने वाला ठीका दिया गया। टीका देने वाली एनम किशोरी देवी ने मुन्य के पिता को बताया कि टीका देने के बाद बच्ची की बेचनी बढ़ेगी तीका पढ़ने के बाद बच्ची की बेचनी बढ़ गई और वह लगातार रोय जा रही थी उसके बाद अभिभाव का क्रोशित हो गए और अस्था दुर्घटना कोटवा थानक्षत के मठ्या चौकी है जहां कंटेनर से कुचल कर दो योकों की मौत हो गई। बाइक से दोनों योक संग्रामपूर के मंगलापूर होते विए मोतिहारी जा रहे थे। दुर्घटना के बाद चालक कंटेनर लेकर भागने लगा जिसे पीपरा क कोटी में पुलिस ने पकड़ दिया। दुर्घटना के कार्ड एनेस के दोनों लेन को आकरोशित लोगों ने जाम कर दिया। घटना के सुचना पर पहुंचे पुलिस ने शौक को कबजे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। रोहतास में खनन विभाग के टीम पर पत्थर माफिया ने हमला कर दिया। जिसमें पाध जमान जखमी हुए है। जिसमें पाध जमान जखमी भी हुए हैं। सभी को सदर अस्टाल में भरती कराया गया है। गौर तरब है कि रोहतास में पत्थर माफियाओं का मनुबल हमेशा से ही बढ़ा रहा है। समय समय पर इन माफियाओं द्वारा पुलिस टीम पर हमला भी किया जाता रहा है। आत्मिक विद्याले में मध्यान भोजन बंद कराय जाने की विरोध में मध्यान भोजन शिक्षक संग ने धर्णा प्रदर्शन का आईजन किया। प्रदर्शन कर रहे हैं लोगों का कहना था कि पिछले कई महीनों से मध्यान भोजन बंद कर दिया गया है जिससे बच्चों को परिशानी हो रही है वही उनका कहना था कि किसी संस्था के माध्यम से मध्यान भोजन का एंदुजाम किया जाए ताकि शिक्षकों को बच्चों को पढ़ाने में सहुलियत हो सके इसके साथ इस मुलेटी से मुझे दीजिए इजाज़त लेकिन आप देखते रिए भी हार नियूज आज की आवाज नमस्ते अभी उच्चनियाले का आदेश भी हुआ है जो सिक्षकों से गहर सक्षनिक काम नहीं किड़ा है उसमें MDM को चिनित किया गया है मध्यान भोजन सिक्षकों से नहीं चला है साथ ही मध्यान भोजन नियमावली जब बना उसमें भी लिखा हुआ है जो सिक्षकों से गहर सक्षनिक काम नहीं किया है हम प्रधाना अध्यापक इसने परतारित हो रहे हैं साथ ही हमारा सम्मान, शमाज में, परिवार में और पदाध्यकारी के नजर में हम कमजोर हो रहे हैं। इन कामों से हमें मुक्ति दिया जाए। तो अपने अस्तर से जिला सिक्षा पदादिकारी को पत्र दिया कि आप अनुरोद किया जिला सिक्षा पदादिकारी से जो आप अपने अस्तर से MDM जो बाधित किया जा रहा है जिला में उसको MDM संचालित करने के लिए अपने अस्तर से पहल करें हम अनुरोद किये जिला सिक्षा पदारिकारी दोरा साथ को पत्र निर्गत किया गया संग के परधाम सचीव के नम से और आठ को बैठक तीन बजे बुलाई गई बारता के लिए और उन्हों को अपील किया गया जो आप अपना पक्ष रखें क्या मांग है आपका उन्होंने अपना पक्ष रखा तीन तारीक वाई बैठक के लिए अंडा का मावला था और बरतमान जो रासी अंडा के लिए पांच रुपईये अंडा दिया जा रहा है मारकेट में साथ रुपईया आच रुपईया अंडा मिल रहा है दूसरी बिंदू का था जो क्या करते हैं जो बरतमान नियम है बिभाग का राती असुली का वह वह वारिक है तिक्षक पर तारी तो होते हैं तो ये तो बिभाग के असरते हैं हमने कहा अज ठीक है और समांगे नोट भी कर लिया मध्यान भोजन 4 दिसंबर 2017 से बंद है उससे पहले मध्यान भोजन चलता रहा है और मध्यान भोजन तो अच्छी योजना है इसका हम दिरोज नहीं करते हैं मगर सिक्छक को बुलवत्ता पून सिक्छा देने के वज़ज से मध्यान भोजन से सिक्छकों को दिक्कत है और मने यानि आप संग के आधिस पर ये बंद किये हुए है कि मात रुसाहसा जील अबने संग का आखवान है कि सिक्छकों को मैंने परतारिफ किया जाता है जिसके वज़ज से मध्यान भोजन संग के आखवान से बंद है कि बच्चों के लिए योग योगी है इस्तित रूप से यह चले लेकि एंजियों के द्वारा चलाया जाए या सरकार और महकमा पे चलावे सिक्छक को पढ़ाने के लिए तभी गुनवता पुन सिक्छा आ सकती है आज की इस्तिती जो है मत्यान भोजन के चलते हमारा सिक्छक बतनाम हो रहा है पदाधिकारी के विए उल्टी गिंती होती है रिकॉबरी के लिए जो ओडर आया है उसमें भी दिया कि एक सब्ता का और तीन महिना का जोर के रिकॉबरी कीजिए किसी से साथ अजार किसी से लेकिन आप देखते रहे हैं भी हार नियूस आज की आवाज नमस्ते